मानव सेवा का पर्याय बन चुके रतन टाटा, हालांकि रतन टाटा आज हमारे बीच में नहीं हैं, लेकिन उनके द्वारा की गई सेवाओं के लिए वो आज इस दुनिया के अंदर युगों युगों तक अमर हो चुके हैं। उनके लिए ये बात बिल्कुल सही बैठती है, किश्तियां बह जाती है तूफान चले जाते हैं, किश्तियां बह जाती है तूफान चले जाते हैं, यादें रह जाती है इंसान चले जाते हैं। जाने को तो छोड़ जाते हैं लोग दुनिया को, जाने को तो छोड़ जाते हैं लोग दुनिया को, लेकिन अपने पीछे यादों के खजाने छोड़ जाते हैं। ऐसी ही महान शख्सियत के जीवन पर प्रकाश डालते हैं। हर व्यक्ति के जीवन के अंदर कुछ न कुछ ऐसी घटना घटित हो जाती है कि वो उसके संपूर्ण जीवन को बदल करके रख देती है। अगर रतन टाटा के विषय में भी बात करें तो जब एक बार वो टेलीफोन साक्षात्कार करने के लिए एक साक्षात्कार के सामने जब हमारे रतन टाटा जी बैठे हुए थे और उनसे पूछा गया, सर आपको जीवन के अंदर वास्तविक खुशी कब मिली? रतन टाटा का जवाब बड़ा ही मार्मिक था। उन्होंने कहा, मुझे जीवन के अंदर चार चरणों में खुशी की तलाश थी। मैंने जीवन के अंदर चार चरणों से गुजरा हूं और मैंने अपने सच्चे सुख का अर्थ वहीं से समझा है। पहला चरण धन और साधन को संचय करने का था, जो हर व्यक्ति का होता है। हर व्यक्ति चाहता है धन कमाना, लेकिन इस दौरान मुझे खुशी नहीं मिली जिसकी मुझे उम्मीद थी। दूसरा चरण था, मैंने कीमती सामान, वस्त्र, धन, दौलत, बिल्डिंग, गाड़ी, घोड़े सब इकट्ठे करने प्रारंभ कर दिए, लेकिन मुझे जल्दी ही एहसास हो गया कि इन सब चीज़ों के अंदर भी मुझे खुशी का एहसास नहीं हो रहा है। तीसरा चरण तब आया जब मैं उद्योग जगत के अंदर अपना नाम करने लगा, मुझे बड़े-बड़े प्रोजेक्ट हासिल होने लगे। उस समय मेरे पास में भारत और अफ्रीका में डीजल की आपूर्ति का 95% हिस्सा था और मैं भारत और एशिया में सबसे बड़े इस्पात कारखाने का मालिक था। फिर भी मुझे खुशी नहीं मिली जिसकी मुझे कल्पना थी। चौथा और अंतिम चरण तब आया जिसने मेरे पूरे जीवन की दिशा बदल दी। मेरे एक मित्र ने मुझे विकलांग बच्चों के लिए व्हील चेयर खरीदने के लिए कहा। करीब 200 बच्चे थे। मैंने अपने दोस्त से अनुरोध पर तुरंत व्हील चेयर खरीदी, लेकिन मेरे मित्र ने कहा नहीं, उनके साथ जाकर के खुद बच्चों को व्हील चेयर भेंट करो। मैंने बच्चों को अपनी हाथों से व्हील चेयर दी और उनकी आंखों में जो खुशी, जो चमक देखी, वह मेरे जीवन का एक नया एहसास था। उन बच्चों को व्हील चेयर पर घूमते और मस्ती करते देखना मानो वे पिकनिक स्पॉट पर किसी बड़े उपहार का आनंद ले रहे थे। जीवन बदल देने वाला पल जब मैं वापस जाने की तैयारी करने लगा, तभी एक बच्चे ने मेरी टांग पकड़ ली। मैंने धीरे से पैर छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन उसने जोर से पकड़ लिया। तब मैं झुककर उससे पूछा, क्या तुम्हें कुछ चाहिए?
उस बच्चे का जवाब जिसने मेरे पूरे जीवन को बदल दिया, उसने कहा था, मैं आपके चेहरे को याद रखना चाहता हूं ताकि जब मैं आपसे स्वर्ग में मिलूं तो मैं आपको पहचान सकूं और एक बार फिर मैं आपको आपके इस उपकार के बदले में धन्यवाद ज्ञापित कर सकूं। सच्चे सुख का अर्थ, टाटा ने कहा, इस वाक्य ने मेरे दिल को झकझोर दिया और जीवन के प्रति मेरा पूरा का पूरा दृष्टिकोण बदल दिया। और ये अनुभव जो है सच्चा सुख, जिसका एहसास मैंने किया कि भौतिक संपत्तियों में नहीं, दूसरों की सेवा करने में है। यहाँ मैं आपको रतन टाटा के जीवन से संबंधित एक ऐसी कहानी बताने जा रहा हूँ जो बहुत ही प्रेरणादायक है। कहानी जानने से पहले हम रतन टाटा के बारे में जान लें तो इस कहानी को समझने में ज़्यादा आसानी रहेगी। रतन टाटा की जिंदगी उतारों और चढ़ावों से भरी थी। उनका जन्म 28 दिसंबर 1937 को हुआ था। वे टाटा समूह के संस्थापक जमशेद जी टाटा के दत्तक पोते नवल टाटा के बेटे हैं। रतन टाटा ने आईबीएम की नौकरी ठुकरा करके टाटा ग्रुप के साथ अपने कैरियर की शुरुआत की। साल 1961 में वे एक कर्मचारी के तौर पर कार्य कर रहे थे, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे आते आते वे टाटा ग्रुप के अध्यक्ष बन गए। 2012 में रिटायर्ड हो गए। रतन टाटा ने अपने 21 साल के राज में कंपनी को शिखर पर पहुंचा दिया। कंपनी की वैल्यू को 50 गुना बढ़ा दिया। वे फैसले लेते गए और सही साबित होते गए। बात करते हैं उस घटना की साल उन्नीस सौ अट्ठानवे की, जब टाटा मोटर ने अपनी पहली पैसेंजर कार इंडिका बाजार में उतारी थी। दरअसल ये रतन टाटा का ड्रीम प्रोजेक्ट था और इसके लिए उन्होंने जी तोड़ मेहनत की थी, लेकिन इस कार को बाजार से उतना अच्छा रेस्पॉन्स नहीं मिल पाया जितना उन्होंने सोचा था। इस वजह से टाटा मोटर्स घाटे में जाने लगी। कंपनी से जुड़े लोगों ने घाटे को देखते हुए रतन टाटा को इसे बेचने का सुझाव दिया और न चाहते हुए भी रतन टाटा को इस फैसले को स्वीकार करना पड़ा। इसके बाद वो अपनी कंपनी बेचने के लिए अमेरिका की कंपनी फोर्ड के पास गए। टाटा और फोर्ड कंपनी के मालिक बिल फोर्ड की बैठक कई घंटों तक चली। इस दौरान बिल फोर्ड ने रतन टाटा के साथ में अच्छा व्यवहार नहीं किया। कहा कि जिस व्यापार के बारे में आपको जानकारी नहीं है उसमें इतना पैसा क्यों लगा दिया, ये कंपनी खरीद कर हम आप पर एहसान कर रहे हैं। ये शब्द बिल फोर्ड के थे, लेकिन रतन टाटा के दिल और दिमाग पर छा गए। वे वहां से अपमान का घूंट पीकर के इस डील को कैंसिल करके चले आए। बिल फोर्ड का वह अपमानित करने वाला वाक्य उन्हें लगातार बेचैन कर रहा था, उनकी रातों की नींद उड़ा रखी थी। बस इसके बाद रतन टाटा ने निश्चय कर लिया कि वो अब इस कंपनी को किसी को नहीं बेचेंगे और लग गए अपनी कंपनी को ऊंचाइयों पर पहुंचाने के लिए। इसके लिए उन्होंने एक रिसर्च टीम तैयार की और बाजार का मन टटोला। इसके बाद की कहानी सभी को पता है। भारतीय बाजार के साथ साथ में विदेशों में भी टाटा इंडिका की सफलता ने ऊंचाइयों को छुआ और वही इस घटना के बाद में फोर्ड कंपनी का पतन शुरू हो गया। साल 2008 तक आते आते फोर्ड कंपनी दिवालिया होने के कगार पर पहुंच गई। मौके की नजाकत को समझते हुए रतन टाटा ने फोर्ड की लग्जरी कार लैंड रोवर और जैगुआर बनाने वाली कंपनी जेएलआर को खरीदने का प्रस्ताव रखा, जिसको फोर्ड ने स्वीकार भी कर लिया। और इसके बाद मीटिंग के लिए फोर्ड के अधिकारी भारत आए और बॉम्बे हाउस में मीटिंग फिक्स हुई। इसके बाद ये सौदा लगभग 2.3 अरब डॉलर में हुआ। तब बिल फोर्ड ने रतन टाटा से वही बात दोहराई जो उन्होंने रतन टाटा से कही थी, लेकिन इस बार थोड़ा सा बदलाव था। उस समय बिल फोर्ड के शब्द थे, आप हमारी कंपनी खरीद कर हम पर बहुत बड़ा एहसान कर रहे हैं। आज J L R Tata group का हिस्सा है और बाजार में बेहतर मुनाफे के साथ आगे बढ़ रहा है। रतन टाटा चाहते तो उसी समय बिल फोर्ड के साथ हुई मीटिंग में उनकी बात का जवाब दे देते, लेकिन कहा न, महान लोग अपनी सफलता से लोगों को जवाब दिया करते हैं। इस प्रकार से रतन टाटा के अंदर अपने जीवन के अंदर असफलता को सफलता में कैसे परिलक्षित किया जाए, कैसे बदला जाए, ये गुण थे। और उसके बाद में मानव सेवा के रूप में उन्होंने जो काम किए, बस वो यादों में बसे रहेंगे।